iss video में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके पीसी या लैपटॉप में windows 10 का operating system पड़ा हुआ है और जब भी अपना पीसी या लैपटॉप ऑन करते हैं तो वहाँ पे विंडो लोडिंग होने के बाद आपके पीसी या लैपटॉप की स्क्रीन पे कुछ इस तरह का आपको डिस्प्ले मिलता है। यहाँ पे आपका डिस्प्ले प्रॉपर ऑन नहीं होता है, यहाँ पे सिर्फ ब्लैक स्क्रीन आता है या फिर black screen with cursor आता है, कुछ इस तरीके से जैसे मेरे पीसी में अभी शो हो रहा है। यहाँ पे सिर्फ ब्लैक स्क्रीन बैकग्राउंड में आ रही है और कर्सर यहाँ पे मूव कर रहा है। हो सकता है आपके पीसी या लैपटॉप की स्क्रीन पर सिर्फ ब्लैक स्क्रीन ही शो हो रही हो, कर्सर मूव भी ना कर रहा हो, कर्सर दिख भी ना रहा हो। तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे फिक्स कर पाएँ बहुत ही आसानी के साथ, iss video में मैं यही स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूं। तो अगर आपके भी पीसी या लैपटॉप में windows 10 के operating system में सेम प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रही है तो आप iss video को देख के बहुत ही आसानी के साथ जो मैं स्टेप बाय स्टेप जैसे स्टेप बताने वाला हूँ सेम वही स्टेप फॉलो करने के बाद इस प्रॉब्लम को आप रिजॉल्व कर सकते हैं। तो अगर आपको सारी जानकारी जाननी है तो प्लीज़ ये वीडियो स्किप मत कीजिएगा। तो यहाँ पर मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, ये black screen with cursor की जो प्रॉब्लम अभी मेरे पीसी में आ रही है ये windows 10 के operating system में आ रही है। और इसके साथ मैं आपको ये भी बता दूं, ये स्टेप जो मैं iss video में आपको बताने वाला हूं कैसे इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व करें, ये स्टेप आप अपने पीसी में भी कर सकते हैं, अपने लैपटॉप पर भी कर सकते हैं, दोनों में सेम स्टेप है। तो यहाँ पर अभी हम अपने पीसी को पावर बटन से शट डाउन कर देंगे, उसके बाद दोबारा ऑन करके आपको दिखाएंगे कि यहाँ पे एग्जैक्ट अभी क्या प्रॉब्लम आ रही है हमारे इस पीसी में। तो यहाँ पे हमने अपने पीसी को पावर बटन शट डाउन कर दिया है, उसके बाद दोबारा पावर बटन से ऑन कर देते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपना पीसी शट डाउन करने के बाद दोबारा से ऑन किया, तो ऑन करने के बाद पीसी तो हमारा यहाँ पे ऑन हो रहा है। विंडो लोडिंग होने के बाद यूजर अकाउंट शो कर रहा है। यूजर अकाउंट में अगर आपने कोई पासवर्ड डाल रखा होगा, पासवर्ड डालने का ऑप्शन भी आपको शो कर जाएगा। जैसे ही पासवर्ड डाल के आप इंटर करेंगे, यहाँ पे कुछ इस तरह के आपके सामने डिस्प्ले आ जाएगा, या पासवर्ड नहीं भी पड़ा होगा तो डायरेक्टली आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा black screen with cursor का, जो कि मेरे पीसी में अभी ये प्रॉब्लम आ रही है। फिर इसके बाद इस प्रॉब्लम का मैं जैसे जैसे जो जो स्टेप बताने वाला हूँ तो प्लीज़ आप ध्यान से देखिएगा, कहीं वीडियो स्किप मत कीजिएगा। तो यहाँ पे हमारे पीसी की स्क्रीन पे ब्लैक स्क्रीन अभी आ रही है और कर्सर यहाँ पे हमारा शो हो रहा है। अगर आपका कर्सर नहीं शो कर रहा है, कर्सर नहीं मूव कर रहा है तो भी कोई बात नहीं है, आप सेम स्टेप फॉलो कीजिए जैसे मैं आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप अपने लैपटॉप या पीसी में जिसमें प्रॉब्लम आ रही है उसमें कीबोर्ड में आप देख लीजिए, कीबोर्ड में कंट्रोल अल्ट डिलीट बटन आपको मिल जाएगा। ये कंट्रोल अल्ट डिलीट बटन तीनों बटन एक साथ आपको प्रेस करना है। इस कंट्रोल अल्ट डिलीट बटन का एक स्क्रीनशॉट आपको वीडियो के जो है ऊपर आपको मिल जाएगा दिखा हुआ, जिससे आपको पता चल जाए इन तीनों बटन किस तरह के कहाँ पे हमें कीबोर्ड में मिलने वाला है। तो यहाँ पे कंट्रोल अल्ट डिलीट बटन को आप प्रेस कीजिएगा और अगर control alt delete button press करने के बाद आपके पीसी या लैपटॉप की स्क्रीन पे कुछ इस तरह का ऑप्शन आ रहा है तो ठीक है। अगर यहाँ पे इस तरह का ऑप्शन नहीं आ रहा है, कुछ भी नहीं आ रहा है तो भी आप परेशान मत होइए। अगर इस तरह का ऑप्शन आ रहा है तो आपको क्या करना है, तो आपको सिंपल यहाँ पे शटडाउन का ऑप्शन मिल जाएगा पावर का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे रिस्टार्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, लेकिन रिस्टार्ट अभी नहीं करना है। रिस्टार्ट करने से पहले कीबोर्ड में आपको शिफ्ट बटन को प्रेस करना है। शिफ्ट बटन को कंटिन्यू आपको प्रेस रखना है तब तक जब तक आपका रिस्टार्ट होके पीसी जो है दोबारा से ऑन नहीं हो जाता है और वहाँ पे ट्रबल शूट का ऑप्शन नहीं आ जाता है। तो यहाँ पर अगर आपके सामने ये ऑप्शन ओपन हो रहा है तो कीबोर्ड में शिफ्ट बटन को पहले प्रेस कर लीजिएगा और कंटिन्यू प्रेस रखिएगा, छोड़िएगा नहीं।
उसके बाद यहाँ पे शटडाउन ऑप्शन पे जाने के बाद रिस्टार्ट कर दीजिएगा और शिफ्ट बटन को तब तक नहीं छोड़िएगा जब तक पीसी ऑन होने के बाद वहाँ पे ट्रबल शूट का आपका ऑप्शन नहीं आ जाता है, क्योंकि ट्रबल शूट का ऑप्शन आएगा तभी हम आगे आपको स्टेप बताएंगे, जो मैं आगे स्टेप बताने वाला हूँ कैसे इस ब्लैक स्क्रीन को प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर पाएँ। अगर ये विंडो आपकी टास्क मैनेजर वाली ओपन नहीं होती तो कोई बात नहीं, मैं आपको दूसरा ऑप्शन बताने वाला हूँ। दूसरा ऑप्शन क्या है? दूसरा ऑप्शन यही है कि अपना पीसी या लैपटॉप जिसमें प्रॉब्लम आ रही है उस पीसी या लैपटॉप को आप पावर बटन से डायरेक्टली जो है शट डाउन कीजिएगा। जैसे मैं अभी अपना पीसी जो डायरेक्टली पावर बटन से शट डाउन करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे पावर बटन से डायरेक्टली हमने शट डाउन किया और दोबारा से अपने पीसी को पावर बटन से ही ऑन कर लेते हैं। इसी तरह से आप लैपटॉप को भी पावर बटन से ऑन कर लीजिएगा। फिर उसके बाद जैसे विंडो का लोगो आएगा फिर पावर बटन से आपको पीसी या लैपटॉप को ऑफ करना है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं विंडो लोडिंग अगर हमारे लेने लगेगा उसके बाद यहाँ पे हम पावर बटन से फिर से ऑफ कर देंगे। अब यहाँ पे फिर से हमने पावर बटन को कंटिन्यू प्रेस कर दिया है, फिर मेरा पीसी ऑफ हो गया है। उसके बाद फिर से हमें पावर बटन से ऑन करना है। ऐसे आपको दो तीन बार करना है, तब तक आपको करना है जब तक आपके डिस्प्ले पे रिपेयर या रिपेयरिंग का ऑप्शन नहीं आ जाता है। हो सकता है एक बार ही डायरेक्टली बंद करने से आपके डिस्प्ले पे ऑप्शन आ जाए, या हो सकता है दो तीन बार आपको करना पड़े। फिर यहाँ पे हम डायरेक्ट पावर बटन से ऑफ कर देते हैं अपने पीसी को। इसी तरह से हमने फिर से ऑन कर लिया अपने पीसी को पावर बटन से। अब यहाँ पे देख लीजिए कि प्रिपेयरिंग ऑटोमेटिक रिपेयर का ऑप्शन आ चुका है। तो अब हमें अपने पीसी को दोबारा से ऑफ नहीं करना डायरेक्ट पावर बटन से। फिर इसके बाद आपके स्क्रीन पे कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पे ऑटोमेटिक रिपेयर का। यहाँ पे आपको एडवांस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। एडवांस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा। यही ऑप्शन हमें खोलना है। ये ऑप्शन खोलने के लिए मैंने दो तरीका आपको बताया है। एक तरीका मैंने बताया कि अगर आपका ब्लैक स्क्रीन आ रहा है वहाँ पे कंट्रोल अल्ट डिलीट बटन तीनों एक साथ दबाने के बाद टास्क मैनेजर का जो ऑप्शन आ रहा था वो अगर शो हो रहा तो वहाँ पे पावर ऑप्शन भी आपका शो हो जाएगा। पावर ऑप्शन पे जाने के बाद रिस्टार्ट ऑप्शन आपको मिल जाएगा। सिट बटन दबा दीजिएगा अपने कीबोर्ड में, उसके बाद रिस्टार्ट कर दीजिएगा और कंटिन्यू सिट बटन आप दबाए रखिएगा जब तक आपके सामने ये ऑप्शन नहीं आ जाता है। और मान लीजिए वहाँ पे टास्क मैनेजर आपका नहीं ओपन होता, कंट्रोल अल्ट डिलीट बटन वहाँ पे नहीं काम कर रहा है आपका, तो फिर मैंने दूसरा जो स्टेप आपको बताया कि पीसी अपना डायरेक्टली पावर बटन से ऑफ कर दीजिएगा, फिर उसके बाद ऑन करिएगा, फिर फिर उसके बाद प्रिपेयरिंग your automatic repair का ऑप्शन नहीं आ जाता आपके सामने, तब तक आप जो है इसको ऑन ऑफ करते रहिएगा, फिर ऑप्शन आने लगेगा। फिर प्रिपेयर your repairing होने के बाद फिर आपके सामने डायग्नोस पीसी आएगा। डायग्नोस पीसी आने के बाद आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा। फिर एडवांस में आने के बाद आपको ये सारे ऑप्शन शो होने लगेंगे। फिर ये ऑप्शन आने के बाद जैसे मैं आगे इस video में बताने वाला हूँ वो स्टेप आप फॉलो करिए। फिर उसके बाद आपको ट्रबल शूट पे क्लिक करना है। ट्रबल शूट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एडवांस ऑप्शन में जाना है। अब यहाँ पे आपको यहाँ पे अनइंस्टॉल अपडेट्स पे जाना है। यहाँ पे अनइंस्टॉलेशन अपडेट पे आप क्लिक कर दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे अनइंस्टॉल अपडेट्स में आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पर पहला अनइंस्टॉल लेटेस्ट क्वालिटी अपडेट है और दूसरा अपडेट जो है हमारा अनइंस्टॉल लेटेस्ट फीचर्स अपडेट है। तो हमें सबसे पहले वाले पे क्लिक करना है। और इसके साथ मैं यहाँ आपको बता दूं, मान लीजिए इस पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद ये लेटेस्ट क्वालिटी जो अपडेट है हमारा अनइंस्टॉल हो जाता है, उसके बाद भी पीसी में आपके सेम प्रॉब्लम रहती है। तो फिर जैसे मैं इस सेम स्टेप पे यहाँ पे आया हूँ, यहीं पे सेम स्टेप आने के बाद आप इस दूसरे लेटेस्ट फीचर्स अपडेट को भी अनइंस्टॉल कर दीजिएगा। अगर आपके इस क्वालिटी अपडेट से आपका पीसी ऑन हो जाता है तो आपको ये लेटेस्ट फीचर अपडेट अनइंस्टॉल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
अगर इससे आपका पीसी ऑन नहीं होता तो फिर आप इस लेटेस्ट फीचर्स अपडेट को भी अनइंस्टॉल कीजिएगा। तो अभी फिर हम लेटेस्ट क्वालिटी अपडेट को जो है अनइंस्टॉल करते हैं, इस पर हमने क्लिक कर देना है। इसके बाद जो यहाँ पे आपका यूजर अकाउंट रहेगा वो यूजर अकाउंट का नाम आ जाएगा, इस यूजर अकाउंट पे हमें क्लिक कर देना है। उसके बाद यूजर अकाउंट पे अगर कोई पासवर्ड पड़ा होगा तो पासवर्ड डाल दीजिएगा। जैसा मेरा यहाँ कोई पासवर्ड नहीं पड़ा है तो पासवर्ड इसको ब्लैंक रहने देते हैं, अगेन कंटिन्यू कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे अनइंस्टॉल क्वालिटी अपडेट का ऑप्शन आ रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। इसी तरह से अनइंस्टॉल लेटेस्ट फीचर्स भी आप अपडेट जो है अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पे अनइंस्टॉल क्वालिटी अपडेट पे हम क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा वेट करने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का ऑप्शन आ जाएगा। तो उसके बाद आपको क्लोज पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे हो सकता है आपके पीसी में थोड़ा टाइम ले या फिर हो सकता है तुरंत ही अपडेट अनइंस्टॉल हो जाए। अब यहाँ पे कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपका पीसी जो है ऑन हो जाएगा नॉर्मल मोड में। अब यहाँ पे हमारा पीसी ओपन हो रहा है तो देखते हैं हमारी black screen with cursor की प्रॉब्लम रिजॉल्व हुई कि सेम प्रॉब्लम अभी बनी हुई है। तो यहाँ पे हमारी black screen with cursor की प्रॉब्लम रिजॉल्व हो चुकी है, जैसा कि आप video में देख भी सकते हैं। यहाँ पे पीसी हमारा नॉर्मल मोड में ओपन हो चुका है। तो I hope आपको इस video में क्लियर समझ में आ गया होगा किस तरह से windows 10 के operating system में, फिर चाहे वो आपका लैपटॉप हो या चाहे आपका डेस्कटॉप हो, दोनों में से किसी भी windows 10 के operating system में आपका black screen with cursor या ब्लैक स्क्रीन की प्रॉब्लम आ रही है तो इस प्रॉब्लम को कैसे हम रिजॉल्व करें, इस video मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बता दिया है। और अगर इसके साथ इस video से आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं होती तो यहाँ पे मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अलग अलग पीसी में अलग अलग प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे मैंने यहाँ पे आपको इस video में आपको कुछ लेटेस्ट अपडेट यहाँ पे हुए थे हमारे विंडोज़ में, जो कि हमने उसको अनइंस्टॉल किया, उसके बाद पीसी हमारा ऑन हो गया। आपके पीसी में सेम प्रॉब्लम होगी तो ऑन हो जाएगा आपका पीसी। जैसे यहाँ पे अगर आपके पीसी में एक्सप्लोरर डॉट ई एक्स ई की फाइल मिसमैच हो गई होगी, या फिर आपके पीसी में वायरस होगा, या फिर आपके पीसी का डिस्प्ले ड्राइवर नहीं पड़ा होगा, तो यहाँ पे अलग अलग पीसी में अलग अलग प्रॉब्लम हो सकती है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि window 10 black screen with cursor के और भी पार्ट video आने वाले हैं, जिसमें मैं अलग अलग जो है सोल्यूशन आपको बताने वाला हूं। इसके साथ अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर इस video से आपको थोड़ा सा भी सपोर्ट मिला होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर हमें सपोर्ट करिएगा, जिससे हम आगे भी इसी तरीके से और अच्छी अच्छी और नई नई वीडियो चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों तक पहुंचाते रहें और आप घर बैठे वो भी बिल्कुल फ्री में हमारी video को देख के आप अपनी प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर पाएँ। तो मिलते हैं अगली video में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।